नमस्कार, हूँ जुकरु पाठकर, स्वागत शे अपनू बुलेटिन इंडियाने आखास विसे इस प्रोग्राम मा आजे वाद करी सूच छेला 47 दिवस करता वदू समय थी चाली रहेला इसराइल अने हमास युद ने तो रस्या अने युकरेन बाद हमास अने इसराइल नो युद आजे दुनिया मा सौथी गंबिर मुद्धो बनेऊ शे इसराइल हमास युद शरुथया ने 47 दिवस थे गया शे त्यारे विस्व भरमा आर्थिक विकास ने गंबिर फट को पहुंचाडी सके शे इसराइल हमास युद ना 47 दिवस बाद आकरे युद विराम थे ओशे जैना कारणे थोड़ा दिवस माटे गाजा मा तोपो अने फाइटर जेट ना अवाजों बंद थे जो शे इसराइल हमास साथे ना युद मा युद विराम ने मंजूरी आपी शे बदलामा हमास पच् चाली रहेला आयुद ना कारणे त्यार सुधी मोटी संख्यामा लोकों ना मौत निप जाशे जारे घणी इमारोतों ने नुक्षान थे ओशे जैना कारणे अन्नेक लोकों गाजा चुडवा मजबूर भने आशे इटलूज नहीं आयुद विश्वभरमा आर्थिक विकास से गंबिर फट को पहुंचाड़ी सके अशे पर अचानक हुमलो करी दितो हतो आ हुमला मा लगबग 230 थी वधू लोकों ने बंदक बनावी अने तैमने गाता मा कैद करी दिता हता हमासना हुमला बाद इजराईले पन जवाबी कार्यवाही शरू करी दिती आस्थिती पविश्यना अनेक पड़कारोंने जर्म आपी रही होर ती वुलागिरा होँचना जेमा नर्समहार नीस्ता थे सामान्य लोकों पन मार्या गया अशना अने गणू नुक्षान धे रहोँचना जोके बन्ने वच्चे चाली रहेला आ युद्ध दमासान युद्धना कारणी विश्विक नैताओने डर शें कि मध्यपूर्व मां व्यापक संकर्ष मां सलजाई शके शें अने आ युद्ध इजराईलनी आर्थव्यवस्थाने पहलाज असर करी चुपयो शें इजराईल तथा हमास वच्चे ना संकर्ष नी असर कुरूड बजार पर चुवामाले न थी आने वार प्रिम्यम ना बदले दिस्काउंट जे विस्थिती सर्जाई शां इजराईल तथा हमास वच्चे युद्ध शरू थयू एपूर्वे विश्व बजार मा कुरूड तेल ना जे भाव बोलाता हता तैना करता पड़ ताज़तर मा भावन नीचा उतली गया ना वावर मल्या हता इजराईल हमास ना संकर्ष छता विश्विक सरे कुरूड तेल ना पुर्वठा पर तथा हेर फेर पर कोई प्रतिकोर असर जणाई न थी अने सामे नवी मांग दीमी पड़ता बजार भाव सतत दबाण ही ठल जुआ मल्या हता जोके इंटरनेशनल एनर्जी एजनसी ना जणाव्या मुझवब विश्विक तरे कुरूड तेल नी मांग आगर उपर उची रहवानी शक्यता ज़ा इजराईल हमास ना युद्ध पूर्वे ना स्तरे बजार भाव उत्री गया युद्ध ना कारणे तेलनी कीमत मां भड़को थवानी शक्यता बजार भाव सतत दबाण हेठर जुआ मली रहाशन विश्व बैंके पन मंदी नी व्यक्द करी हती आश्रंका विश्व मां खान पिणी मी चीजवस्तुओ पन थाई शके छे मौंगी। क्रूल ओलना संकटनी असर भारत पर पाण जुआ मश्रूड तेल बजार ना सुत्रों ना जनाव्या मुझव हकिकत मां मांग नी मंदी ना पगले क्रूड ना भाव दबाण हेठर जुआ मली आशन चीन ना अर्थत अंत्रव विश्यक 6 वारे बहार आवता आकडाओ नबला आवता रहा जुआ। चीननी सरकार अर्थतंत्र ने पीठ बढ़ आपवा विविद पगलाओ जोके भरती रही जुआ। परन्तु आम छता चीन मां आर्थिक स्थिती चिनता जनक रहता विश्व बजार मां कुरू अब हैला विश्व बैंके पुआ आशंका व्यक्तिकरता जणावी होतु कि इसराल अने हमास वच्चे युद्व करशे तो खनिश्टेलनी कीवतों मां जबर्दस्त वधारो थाई शके शेके शे। तेना परिणाम स्वरूप समगर विश्व मां खावा पिवानी विश्व बैंके ना कॉमोडिटी मार्केट आउटलुक मां जणावे अनुसार जो लडाई उग्र नहीं बने तो तेलनी कीमत पर मर्यादित असर थाशे। परन्तु जो संगर्सवत से तुस्तिती बगडी शके शे। युद्नी शरुवात थी तेलना भाव मां लगबग 6 टका वदारो थाशे। युद्नी स्थिती मां जणी किम्मत वदेशे ते सौनू विश्व बैंक अनुसार लगबग 8 टका उछड़े। एटलाक विश्ले शकोने शंकाशे। ये युएस तेलनी अच्छतनों सामनों कर कारण के युएस तेलनों उत्पादन सर्व कालीन उच्च स्तरेश। साथेज आयुद्ध भारतिय अर्थ तंत्र मांटे गणा गंभीर परिणामों पनलामी शक्याश। आयुद्धने कारणे पस्चिम पेस्याना अशांत वातावरण शे जी काचा तेलनी किम्मतों मांटे खुबज खतरनाग साबीत थवा जे रहोश। जेना कारणी पेट्रोल रिजल ना भावमा वधारो थवानी संभावनाश। आउपणांत युद्ध तेना सिवाई पन भारत ने पन गणीरीते नुक्षान पौँचाडी शक्याश। अज्द्रके यसरेयल, झні जालगा जालगा है अजेरेख एंटर्पर लंगावनावनान है कर दो कि अधिए ठब्स्बड पन उस्द्वाणी नेगड एंगर मेड़के बुक्र्णा स्वाद़् है लो, मकबील ओरती लबद्या गियूस मिलूईम नर्खब, वलाशीव मिलखमा शारा, बाुट्समा वाकिफ, शहाओ लो ही कीर, हाओ विशलें मेखीर शहू लो यदा मौतो. अनी कुरह बन अटाइम में कौल अजर्खे यस्राइल, लिशमा बकपदनות, लाँ खयोता चवा, लाँ खयोत पिकुदा ओरेफ, आनाखनू बे मिलखमा बाइनाखो ने नचेह बा। काचा तेलनी कीम्मतों पर इस्राइल हमास युद्धनी असर संपून पणे दिखाई रही ज़ँ. तेना कारणे काचा तेलनों पूर्वठोग खोरवायो ज़ँ. अब गूट ए वात नौधनी अशोए कि भारत नी तेनी जरूर्यात ना 85 टका ख्रूड ओईल नी आयात करें शों ख्रूड ओईल ना आ संकटनी असर भारत पर चौक्तस पणी जुवामाश जेनी असर 2024 नी सामान्य चुटनियों पर पण पड़ी शट्याश जो कि एवो मानवामा आवे शोए कि भारत सरकार चुटनी सुधी पैट्रो डिजल ना भाव मां कोई वधारो नहीं करें परन्तु जो चुटनी पचीपन परिस्थिती मां सुधारो नहीं थाए तो परिस्थिती गंबेर बनी शक्रकें इजराइल हमास युद्ध भारत ना घणा मोटा कॉर्पोरेट हाउस ने पण आज को आपी शक्रकें घणी भारतिय कंपनियों इजराइल मां बिजनेस करें जेमा सनफार्मा, टाटा कंसल्टन्सी सर्विस, विप्रो, अदानी ग्रूप, स्टेट बैंक अफ इंडिया, लार्सन अंड टूप्रो, भारत फॉर्ज अने इनफॉर्सिस नो समाविश थाए जो आ युद्ध लंबाए तो आ तमाम कंपनियों ने भारे नुक्षान वेट पड़ी शक्याशा, भारत पश्चिमेस या उत्तर आफ्रीका अने युरोप ना गणा देशों मा मोटा पाए दवाओनी निकास करेशा, हवे आ युद्धने कारणी अधन्दो प्रभावित थाए रहाऊशा, छेला बे सप्ताहमा दवाओना शिप्मेंट मा गटाडो रुप्या अने डॉलर वच्चेना स्तम्बंधने कारणी भारत ने निकास मा फाइदो थाए छा, हवे इसराइल हमास युद्धना कारणी निकास कारो माटे, विमा प्रेमियम मौगो थाई शक्याशा, साथेज शिपिंग खर्च पन वदी शक्याशा, जेना कारणी गणा युरोपियन देशों साथे वैपार ने मौगो बन शे, अथवा निकास मार्जिन खटशे, एटलो ज नहीं, सुरत शेहर विश्वमां डाइमंड कटिंग नू साथी मोगो हाब शे, अने भारत दर वर्षी इसराइल ने 1.2 मिलियन ना कट अने पोलिस्ड हीरा नी निकास करेश, तो इसराइल मां थी 520 बिलियन ना रफ हीरा अने 220 मिलियन ना कट अने पोलिस्ड हीरा नी आयात करेश, आरी ते इसराइल हमास युद आ वैपार नी प्र प्रदाने जुनावी होतू तो आवाज बिजावी सेयो साथे फरीमनीशू या सुधी जोता रहो मुलेटीन इंद्या भरसु गुश्रातों नमस्कार